योगिस सरकार का बुल्डोजर ढा रहा है लोगों के मकान, छीन रहा है सब की रोजी रोटियां उतर प्रदेश के सरकार में अभी चंदी दिन हुए है, सरकार बनी हुए अभी प्रदेश की जंता की उе उंगली की सियाही हटी भी नहीं है कि योगी सरकार भाजपा की सरकार ने गरीब लोगों की रोजी रोटी चीनना शुरू कर दिया है बुल्डोजर से लोगों के मकान ठेला फरसब्दी सबको चीजें उजाड़ी जा रही है गरेबों की दुकान वा मकानों को गिराया जा रहा है उजाड़े गए लोगों में भारी तादाद में गरीब लोगों के संक्या से आदा है जिनोंने हाली में संपन हुए विधान सभा चुनाओं में भाजपा को वोट दिया था और सरकार बनाने में अपनी एहम भूमिकाने भाई थी मुरा दबाद के कपुन कपुनी के फल सब्दी वालों को भी उजाड़ा गया है भाजपा की योगी सरकार ने उजाड़ कर फल सब्दी ठेले वालों की सारी दुकानों पर बुल्डोजर चला कर खत्म कर दिया हर सैकलों परिवार की रोजी रोटी छीन ली है इन लोगों ने भाजपा को ही वोट दिया था जुनके जीवे का बचाने के लिए कोई भाजपने था आगे नहीं आया है सब जगा बुल्डोजर चलाया जा रहा है सब के मकानों को गिराया जा रहा है गागन पर बने सरदारों के 70-80 से ज्यादा मकानों पर पुराने बने मकानों पर गुरुद्वारे पर बुल्डोजर चलाया जा रहा है एक तरफ गरीबों की बाद दूसरे तरफ उनको उजाड़ना बाजपा को धोका देने की पुरानी निती है बुल्डोजर का कहर सब लोगों पर चाया हुआ है लोग परिशान है और लोगों में हाहाकार मचा हुआ है मुरादबास से बेरो रिपोर्ट कर दोल्डोजर वेवेवेव शादबास से लोगों में है कर दोल्डोजर कृशा हुआए कर दो